रोग अनेक, दवा एक। आज हम आपको एक ऐसी प्राकृतिक औषधि के बारे में बता रहे हैं जो बहुत सारे रोगों में लाभ करती है।
सब्सक्राइब करिए doctor within you channel को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट health रिलेटेड वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
वो है फटे दूध का पानी, whey water. यह जो है फटे दूध का पानी, पानी नहीं औषधि है जो बहुत सारे रोगों में अच्छे से अच्छा लाभ देती है। पहला है acidity. यह जब अपन सेवन करते हैं तो पेट की, छाती की जलन कम करके acidity को कम करती है। दूसरा है पेट के रोग, जो मेन है अपच, जो भी हम खाते हैं पचता नहीं है, उल्टी के जरिए बाहर निकलने लगता है। अगर इसका अपन सेवन करते रहेंगे तो पाचन शक्ति बढ़ेगी, डाइजेशन पावर बढ़ेगा और भोजन अच्छी तरह से पचता रहेगा। दूसरा, यह कब्ज़ में भी बहुत लाभ करती है। जिनको पुराने से पुराना कब्ज़ है, अगर इसका नित्य रोज़ सेवन करते रहेंगे तो कब्ज़ में भी बहुत लाभ करेगा। और दूसरा सबसे मुख्य औषधि है यह लिवर की। जब लिवर कमज़ोर पड़ता है तो बुखार आने शुरू हो जाते हैं। हर प्रकार का बुखार, चाहे जांडिश हो, मलेरिया हो, टाइफाइड हो, कोई से भी बुखार हैं, उन सब को बुखार तोड़ने में एकमात्र ये औषधि है। और दूसरा, लिवर को शक्तिशाली बनाने में इसी का मेन हाथ है। अगर आपका लिवर फैटी है या और टाइप का कोई भी लिवर में प्रॉब्लम है, उन सबको ठीक करने वाली एकमात्र फटे दूध का पानी ही इसकी औषधि है। इसके बाद यह बालों में इसका सेवन करने से आपके बाल मुलायम, चमकदार और उनकी जड़ें मजबूत होती है। इनको कैसे सेवन करना है? सबसे पहले बालों को धोना है, फिर ये जो फटे दूध का पानी है उसको बालों में डाल करके 10-15 मिनट के लिए छोड़ देना है, फिर उसको पानी से वॉश कर देना है। तो ये बालों के लिए बहुत ही बढ़िया है। इसके बाद यह स्किन माने चमड़ी के लिए बहुत लाभदायक है, क्योंकि इसमें लैक्टिक एसिड है। तो इसलिए अगर अपन इसको चेहरे पे लगाएंगे या चेहरा इससे धोएंगे तो आपके चेहरे में निखार आ जाएगा। दूसरा, यह सर्दी जुकाम में बहुत लाभ करती है। खास करके जो छोटे छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम होती है ना, वो अगर सेवन करें उनको तो तुरंत लाभ करती है ये। उसके बाद यह बीपी को रेगुलेट करती है। अगर आपका बीपी हाई है, बढ़ा हुआ है, उच्च रक्तचाप है या लो ब्लड प्रेशर है, निम्न रक्तचाप है, उसको रेगुलेट करके नॉर्मल करती है। तो बीपी के लिए बहुत अच्छा है। और उसके बाद ब्लड को ये जमने नहीं देती है। अगर आपका ब्लड गाढ़ा होते जाता है, अगर इसका हम सेवन करेंगे तो ब्लड आपका पतला रहेगा। तो उसमें ये बहुत ब्लड के रोगों में बहुत लाभ करती है। उसके बाद यह आगे किडनी और यूरिनरी ब्लड के ब्लडर के रोगों में भी लाभ करती है। जिनका ओवरवेट है, वज़न ज़्यादा है, ये अगर नित्य रोज़ सेवन करेंगे तो उसका वेट भी रिड्यूस होता जाएगा। दूसरा, जितनी हमारी बॉडी की मसल्स हैं जो वीक हो जाती है, इनका अगर हम नित्य सेवन करते रहेंगे तो मसल्स बहुत ही स्ट्रांग होती जाएगी। इसके बाद सबसे बड़ा लाभ यह है कि ये बॉडी का इम्यूनिटी पावर बढ़ाती है। इसका नित्य अपन सेवन करें, आपकी रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ेगी, रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ेगी, जो अन्य औषधियों से नहीं, इस औषधि से सबसे ज़्यादा बढ़ती है। उसके बाद आप ये इसमें प्रोटीन सबसे ज़्यादा है और अच्छी क्वालिटी का कैल्शियम भी है और अन्य मिनरल्स भी बहुत इसमें बढ़िया है। तो उसके बाद देखा जाए तो भरपूर मिनरल्स विटामिन युक्त ये फटे दूध का पानी है। दूसरी बात, जब इसको अपन बनाते हैं तो इसका जो पनीर बनता है वो हमारे अंदर जो बॉडी में घाव हो जाते हैं, अल्सर हो जाते हैं, उन घावों को भरने में भी बहुत लाभ करता है। दूसरा, अगर सपोज आपके पास फटे दूध का पानी एक्सेस में है तो हमारे जितने घर में जो जानवर पालते हैं, जैसे कुत्ता है, बिल्ली है, उनके लिए भी बहुत पौष्टिक आहार है और वो प्रेम से पीते हैं। इनके अलावा यह जो हमारे सराउंडिंग में घर में जो पौधे हम बोते हैं, उनको अगर ये जड़ों में देते रहेंगे तो उनकी पैदावार बहुत ही अच्छी होती है। तो इतने सारे जितने रोग हैं वो सब इसी फटे दूध के पानी से ठीक होते हैं और बहुत ही सरल है। अब अपन आए कि इसको बनाया कैसे जाता है वो आप देख लीजिए। देखिए, अगर अपन को औषधि के रूप में यूज़ करना है तो हमें रोज़ फ्रेश फटे दूध का पानी बनाना है। तो सबसे पहले हम गाय का 250 ग्राम या 500 ग्राम दूध लें, उसको हम गैस पे बॉयल करने रखें। जब वो उबलने लगे तब एक नींबू निचोड़ दें और चम्मच से थोड़ा हिला दें, वो फट जाएगा। उसको आप छान लीजिए। छने हुए पानी वो हमारी औषधि है, उसको सुबह हम खाली पेट सेवन करें और जो इसका पनीर बचा उसको अपन अलग करके घर में इसकी सब्जी बना दें। बहुत ही पौष्टिक सब्जी बनती है और जो स्वस्थ व्यक्ति हैं वो उसका उपयोग कर सकते हैं। अब इसका एक सवाल और उठता है कि इसका डायरेक्ट उपयोग करने के अलावा कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिसके साथ हम इसका सेवन कर सकते हैं।
बहुत आसान। अपन जो रोटी बनाते हैं उसका जब हम आटा गूंथते हैं तो आटा गूंथते समय जो अपन पानी नॉर्मल डालते हैं वो कम डालें और इसका ज़्यादा उपयोग करें तो जो आटा गूंथेगा और जो उसकी रोटी बनेगी वो बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक होगी। दूसरा, जब अपन सब्जियां बनाते हैं उसमें भी अपन पानी डालते हैं तो उस पानी के अलावा ये वाला पानी डालेंगे तो वो आपकी बहुत ही अच्छी टेस्टी बनेगी, क्योंकि इसमें एक नेचुरल खटास रहता है जो बहुत ही टेस्ट देता है। तो इसके डालने से वो सब्जी की टेस्ट बढ़ जाती है। इसके अलावा अपन सूप बना सकते हैं, सूप में भी डाल सकते हैं। इसके अलावा अपन दाल बनाएं, दलिया बनाएं, उपमा बनाएं, जो भी अपन बनाएं उसमें इसका सेवन करके बनाएंगे तो ये हमारे लिए स्वास्थ्यवर्धक खाद्य सामग्री बन जाएगी। अब दूसरा सवाल उठता है कि इसका उपयोग कौन-कौन कर सकता है या किस-किस उम्र वाले लोग कर सकते हैं। आसान है, क्योंकि ये इतना इजीली डाइजेस्टेबल है, जो छोटे से छोटा बच्चा वो भी सेवन कर सकता है। अगर एक महीने का बच्चा है तो उसको छोटे से दो चम्मच आप दे देंगे तो भी चलेगा। अगर जवान है उसको आधा ग्लास दीजिए, वृद्ध है तो उसको आधा ग्लास दीजिए, उनको भी इसीलिए आसानी से डाइजेस्ट हो सकता है। तो ये बहुत ही बढ़िया है। चूँकि मैं आपको बताऊं, जो दूध में जितने भी पोषक आहार रहते हैं, यहाँ दूध को कहा गया है ना, इट इज़ कंप्लीट diet, तो उसमें जितने भी पौष्टिक हैं वो सारे इस फटे दूध में आ जाते हैं। और जो दूध में जो नुकसान करने वाले हैं, जो हेवी कंटेंट्स हैं, वो पनीर के रूप में अलग हो जाते हैं। तो वो पनीर जो है घर में किसी दूसरे व्यक्ति को अपन दे सकते हैं, वो उसका उपयोग कर सकता है, परंतु अपन को इसका लाभ फटे दूध के पानी में ही करना है। अब तीसरा सवाल होता है कि ये जो है इसकी रेसिपी वो कैसे बनाई जाती है, वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रैक्टिकल करके आपको बता देंगे सही रास्ता क्या है इसके बनाने का। दूसरा आपको ये मैं बताऊं कि इसका सेवन अगर जो डायरेक्ट अपन करते हैं उसमें स्वाद के अनुसार अगर हम चाहें तो इसमें हनी डाल सकते हैं, शहद डाल सकते हैं, और नहीं तो थोड़ा गुड़ डाल करके भी अपन इसको सेवन कर सकते हैं। तो इसी प्रकार अपन इसका उपयोग करें और बहुत सारे जो मैंने रोग बताए सब में बहुत अच्छी तरह लाभ करता है। इसलिए आप इसका नित्य सुबह खाली पेट दवा के रूप में लीजिए या रात को सोते समय जब थोड़ा पेट खाली रहा तब ले सकते हैं। और अगर disease है, बुखार वगैरह है, तो अपन दोपहर में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तीनों टाइम यूज़ करते हैं, सुबह दोपहर शाम। परंतु ध्यान रखें खाली पेट लेंगे तो दवाई का काम करेगी और अगर भोजन के संग लेंगे तो वो आहार का काम करेगी। तो आप इसको अच्छी तरह से रोज़ सेवन करें और बहुत सारे रोगों से इससे बचाव करके अपने आप को स्वस्थ बनाएं। धन्यवाद।